बहुत पहले की बात है, एक माजूर शख्स एक गांव में रहा करता था। उसकी एक टांग कटी हुई थी और वो बैसाखी के सहारे चलता था। एक बार किसी ने उससे पूछा,
भाई, आपकी ये टांग कैसे कट गई?
ये मेरी अम्मी की बद्दुआ की वजह से कट गई है।
आपकी अम्मी ने आपको बद्दुआ क्यों दी?
ये बड़ा ही अजीब वाकया है। एक बार मैंने अपने बचपन में एक चिड़िया पकड़ी और उसकी टांग में धागा बांध दिया। इसी दौरान वो मेरे हाथ से एकदम छूट गई और वो बेचारी अपनी जान बचाने के लिए उड़ते उड़ते एक दीवार की दरार में घुस गई, मगर धागा बाहर ही लटक रहा था। मैंने धागा पकड़कर बेदर्दी से खींचा तो चिड़िया फड़कती हुई बाहर निकल पड़ी, मगर बेचारी चिड़िया की टांग धागे से कट चुकी थी। मेरी अम्मी ये देखकर बहुत नाराज हुई और उनके मुंह से मेरे लिए बद्दुआ निकल गई, जिस तरह तूने इस बेजुबान चिड़िया की टांग काटी है, अल्लाह पाक तेरी भी टांग काटे। मैंने इस बात पर कोई तवज्जो नहीं दी और ये बात भी पुरानी हो गई। फिर कुछ वक्त बाद तालीम हासिल करने के लिए मैंने शहर का सफर किया। रास्ते में सवारी से गिर पड़ा, जिससे टांग में शदीद चोट लगी। शहर पहुंचकर मैंने डॉक्टर से अपनी टांग की चोट का बहुत इलाज करवाया, बहुत सी दवाइयां खाईं, मगर टांग की तकलीफ कम ना हुई और टांग कटवानी पड़ गई। और यूं अम्मी की बद्दुआ पूरी हुई।
सबक इस कहानी से मालूम हुआ कि हमें किसी जानवर को भी तकलीफ नहीं पहुंचानी चाहिए। हम इंसानों की तरह इन जानवरों को भी अल्लाह पाक ने पैदा फरमाया है। इन्हें बिला वजह तकलीफ देने से अल्लाह पाक नाराज होता है और अगर इनका ख्याल किया जाए तो अल्लाह पाक खुश होता है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वआलिही वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स सफ़र में जा रहा था कि उसे रास्ते में सख्त प्यास लगी। उसे करीब ही एक कुआं नजर आया। जब कुएं से पानी पीकर चला तो देखा एक कुत्ता प्यास के मारे जबान बाहर निकाले पड़ा है। उसे ख्याल आया कि इसे भी मेरी तरह प्यास लगी होगी। वो वापस गया, मुंह में पानी भरकर कुत्ते के पास आया और उसे पिला दिया। अल्लाह ताला ने सिर्फ इसी रहम की बदौलत उसके गुनाहों को मुआफ कर दिया। ये सुनकर सहाबा इकराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वआलिही वसल्लम, क्या जानवरों पर शफकत करने से भी हमें सवाब मिलता है? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वआलिही वसल्लम ने फरमाया, हर जानदार पर शफकत का अजर मिलता है।